नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, जैसी हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि relief rally आएगी, वो आई तो ज़रूर, लेकिन वो एक दिन के बाद आई। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि डाटा पॉइंट से घर में देर है पर अंधेर नहीं है। तो एक दिन डिले से आई relief rally, लेकिन हमारी एनालिसिस के हिसाब से relief rally आनी थी और वो आई ज़रूर। और दोस्तों, साथ में मैंने आ, कल मार्केट के डाटा पॉइंट्स बेशक से यहाँ पर नेगेटिव ही थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको साफ-साफ बहुत बार रिपीट करके अपनी वीडियो में आपको साफ-साफ कहा था, साथ में आपको थंबनेल भी लगा के दिया था ताकि आप लोग थंबनेल देखकर तो कम से कम समझ जाएं। थंबनेल पे भी आपको साफ-साफ लिखा था कि यहाँ पर स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस चाहिए आप लोगों को शॉर्ट साइड के अंदर, क्योंकि मुझे इस चीज़ का कंफर्मेशन मिल चुका था डाटा पॉइंट्स के ऊपर कि हाँ भाई एक relief rally तो बनती है मार्केट के अंदर। तो वो relief rally अब कब शुरू होगी वो मार्केट बताएगा, लेकिन डाटा पॉइंट्स पहले से बता देते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग हमारे चैनल से कनेक्टेड रेगुलरली होंगे और आप लोग आप लोग डेली बेसिस के ऊपर वीडियो देखने के बाद मार्केट की सिचुएशन समझते होंगे। तो दोस्तों, यही अपडेट मैंने आपको कल भी वीडियो में दी थी कि relief rally आएगी, डाटा पॉइंट्स नेगेटिव रहेंगे, उसकी हम अपने को कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं आपको डाटा पॉइंट्स दिखाऊंगा तो वो आज भी नेगेटिव ही हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बेरिश मार्केट में कभी भी relief rally नहीं आ सकती। दोस्तों, अगर आपको समझना है मार्केट कैसे चलती है तो आपको इस चीज़ इसी का इस चीज़ का मतलब ख्याल रखना पड़ेगा। देखिए, कभी भी कोई भी मार्केट ना डायरेक्टली नीचे नहीं जाती है। अभी हो क्या रहा था, लगातार नौ दिन से मार्केट नीचे जा रही थी, लेकिन दोस्तों कभी भी बेरिश मार्केट भी जो होती है, मार्केट तो ओवरऑल बेरिश ही है, डाटा पॉइंट सभी बेरिश है, लेकिन दोस्तों कभी भी मार्केट डायरेक्टली नीचे नहीं जाएगी। मार्केट नीचे जाएगी तो ऐसे जाएगी, नीचे ऐसे जाएगी, ये बायर्स को ढूंढते हुए जाएगी। जो बाउंस आ रहे हैं ना यहाँ पे, बायर्स को ढूंढते हुए मार्केट जाएगी, ठीक है। डाटा पॉइंट्स बता देते हैं कि हाँ भाई अब ठीक है, अब relief rally की एक्सपेक्टेशन बनती है। अब वो एक दिन लेट आई, चलो ठीक है, कोई बात नहीं, हमें स्वागत है मार्केट के अंदर relief rally का, और इट इज़ गुड कि हमारी एनालिसिस के हिसाब से मार्केट चल रही है। दोस्तों फटाफट से हम आते हैं रेगुलर एनालिसिस के ऊपर और डाटा पॉइंट्स देख लेते हैं, उससे पहले लेकिन चार्ट्स भी देखेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको दो लाइनें खींच रखी हैं, ये दो लाइनें हैं, आपको दिख रहा होगा। तो सबसे फेवरेबल चीज़ ये है कि आज हमारा जो लेवल है 350 का वो डिफेंड हो गया और मार्केट इसके ऊपर खुली और इसके आसपास से जो लो लगाया 355 का। देखिए दोस्तों, ये लेवल्स जो है ना, मैंने आज आज से नहीं दिखा रहा, लास्ट दो से तीन महीने हो चुके हैं मुझे इन लेवल्स को आपको दिखाते दिखाते। अब तो आपको ये लेवल्स रट जाने चाहिए और आप देख ही रहे हैं कितने खूबसूरती से ये लेवल्स काम कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए ये लेवल्स, जैसे ही ये लेवल टूटा गया तो जैसे ही ये लेवल टूटा था अठारह पाँच सौ का, अगले लेवल में मार्केट रुकी डायरेक्टली, फिर मार्केट ने कंसोलिडेशन इसी लेवल पे किया, ठीक है। फिर मार्केट ने रेसिस्टेंस लिया इसी लेवल पे दोबारा से, जब मार्केट नीचे आई तो जब नीचे गिरी तो मार्केट दोबारा से इस लेवल पे सपोर्ट भी लिया, ठीक है। तो ये लेवल भी कितना इंपॉर्टेंट है। वापस मार्केट इस लेवल के आसपास कंसोलिडेशन हुआ, वापस फिर मार्केट ऊपर की तरफ गया, लेकिन ये लेवल रेसिस्टेंस से काम करा। फिर मार्केट ने गैप डाउन में ही ये लेवल तोड़ दिया था ये वाला, और उसके बाद मार्केट ने अगले लेवल को भी टेस्ट किया। तो दोस्तों ये लेवल्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट।
तरीके से इनको ड्रॉ किया गया है और इन लेवल्स की रिस्पेक्ट हमेशा करना। मैं ये लेवल्स आपको डेली बेसिस के ऊपर दिखाता हूँ। अगर आपने लेवल्स भी ख्याल रखे ना तो भी आपका मतलब फिफ्टी परसेंट तो काम बन ही जाएगा। इस बात को मैं ओपन चैलेंज करके चैलेंज देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आज का लेवल आपको पता था पहले से, हमने डिस्कशन कर रखा था सत्रह हज़ार तीन सौ पचास का। मार्केट इसके नीचे नहीं गई तो शॉर्ट बिल्कुल नहीं बनता था और मार्केट ने आज रिकवर किया, अच्छा खासा रिकवर किया और 150 पॉइंट के आसपास आज रिकवरी दिखाई। बहुत गुड, अच्छी बात है। प्राइस एक्शन के हिसाब से मार्केट अभी भी ओवरसोल्ड जोन में ही है, तो अभी भी मार्केट एक बाउंस अभी भी दिखा सकती है। लेकिन अब एक बात याद रखना, कल एक्सपायरी है तो कल थोड़ा बहुत ड्रामा अगर हो एक्सपायरी का तो उसे इग्नोर कर देना। ओवरऑल मार्केट अभी एक relief rally के अंदर ही है, ठीक है। अब relief rally मुझे कहाँ तक एक्सपेक्टेड है मैं आपको अपना बता रहा हूँ। दूसरी चीज़, अब यहाँ पे एक्सपेक्टेशन के साथ ये नहीं होता, देखिए होता क्या है, एक होता है एक्सपेक्टेशन, वो मेरे पर्सनल बेसिस एक्सपीरियंस के बेसिस के ऊपर मैं आपको बता रहा हूँ। अब जो डाटा पॉइंट्स हैं वो live market के बताएंगे कि क्या ये एक्सपेक्टेशन कंप्लीट होगी या नहीं होगी, ठीक है ना। मेरी बात समझना। अभी जो मैं आपको एक्सपेक्टेशन बताता हूँ, मेरे मेरे को लगता ऐसा है, मेरी एक्सपेक्टेशन मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस के ऊपर, ध्यान से समझना आपको, ये जो दो लाइनें हैं अभी एक घंटे के चार्ट के ऊपर दिख रही होंगी, ये दो लाइनें तो कौन सी हैं आपको वन डे के चार्ट पर जो मैंने खींच रखी है, वही एक घंटे के चार्ट पर अगर मैं आऊँगा तो आपको ये दो लाइनें समझ में आएंगी। याद रखना इस चीज़ को कि यहाँ पर मार्केट अगर आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग दे देता है, चाहे वो कल चाहे वो परसों, ठीक है, याद रखना इस लेवल को, सत्रह हज़ार पाँच सौ ये लेवल है, जब ये लाइन को ब्रेक डाउन ब्रेकआउट कर देगा, जैसे ही इस लाइन के ब्रेकआउट करेगा तो हमारा मार्केट सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर जाने के लिए रेडी हो जाएगा। मेरी बात समझे? सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर, सात सौ के आसपास यहाँ पर इस लेवल तक आने के लिए रेडी हो जाएगा। तो अब हम सत्रह पाँच सौ के आसपास आकर वेट करेंगे, पेशेंस रखेंगे, ठीक है, कि यहाँ पर मार्केट में क्या होता है क्या नहीं होता, क्या मार्केट की क्लोजिंग सत्रह पाँच सौ के ऊपर होती है, अगर होती है तो 200 पॉइंट की रैली आपको एक्सपेक्टेड मिल जाएगी, ठीक है। तो this was the expectation. अब यहाँ पर ये मेरी एक्सपेक्टेशन है मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस के ऊपर, मेरे टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, ठीक है, प्राइस एक्शन के ऊपर, और देखते हैं पूरा करेगा नहीं करेगा, लेकिन हमारी एक्सपेक्टेशन अभी ऊपर की ही है। दूसरी चीज ख्याल रखना इस चीज का कि ऊपर जाती हुई मार्केट को, क्योंकि ये relief rally ही है, ठीक है ना, मार्केट कोई टर्न अराउंड नहीं हो गया है, मार्केट में ये relief rally ही है, ठीक है। तो टर्न relief rally में आपको क्वांटिटीज लो रखनी है, लो क्वांटिटी रखनी है, ठीक है, और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखना है, ये बहुत ज़रूरी है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और लो क्वांटिटी, ठीक है। हमें बेरिश मार्केट में हावी क्वांटिटी तब करनी होती है जब ट्रेंड नीचे का रहता है, ठीक है, नीचे का रहता है, तब आपको हैवी क्वांटिटी करनी होती है। मैं खुद इस तरीके से प्ले कर रहा हूँ। ऊपर जाती मार्केट में लो क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना है, क्योंकि हम ट्रेड जो ओवरऑल ट्रेंड है ना उसके अगेंस्ट में ट्रेडिंग कर रहे हैं।
ठीक है, अगेंस्ट में, क्योंकि हम यहाँ relief rally प्ले कर रहे हैं, हमने यहाँ पे हैवी क्वांटिटी के साथ कर दिया तो एक्चुअल ट्रेंड जो है हम उसके अगेंस्ट में ट्रेडिंग करें और हैवी क्वांटिटी के साथ करेंगे then it it can backfire, ठीक है, ये बैकफायर कर सकता है और इस चीज़ का ख्याल रखना। तो प्रेडिक्शन मतलब समझ में आ गया, लेवल समझ में आ गया आपको। अभी तो relief rally कंटिन्यू होने के चांसेस हैं, बस थोड़ा बहुत ड्रामा अगर हो सकता है तो कल के दिन हो सकता है एक्सपायरी डे के वजह से, अदरवाइज सत्रह पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग कर दे मार्केट तो बहुत बढ़िया होगा हमारे मार्केट के लिए, और मार्केट सत्रह हज़ार सात सौ तक भी जा सकता है। क्लियर हो गई बात, बहुत इंपॉर्टेंट थी, बता दी। बात करते हैं फटाफट से डाटा पॉइंट्स की। डाटा पॉइंट्स के अंदर आज पुट राइटिंग करके गए हैं। कल इन्होंने कोई पोजीशन नहीं ली थी, आज इन्होंने पोजीशन ले ली है, पुट राइटिंग की है इन्होंने। तो इन्होंने पुट राइटिंग जो की है वो दोस्तों वो की है सत्रह हज़ार पाँच सौ की, ठीक है। और इन्होंने भी पुट राइटिंग की है और ये पुट बाइंग करके बैठे हैं। सुबह सुबह इन्होंने पुट बाइंग भी कर ली, पता नहीं क्यों कर ली। और सबसे बड़ी बात तो आप ये चीज़ समझिए, ऊपर जाती हुई मार्केट में ना इन्होंने अपनी लॉन्ग पोजीशंस क्लोज कर दी, ठीक है, इन्होंने क्लोज कर दी अपनी लॉन्ग पोजीशंस, इसी इसी की वजह से इन्होंने मार्केट को ऊपर लेके गए। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आता, ठीक है। नौ दिन से ये लोग बेचारे लॉन्ग पोजीशंस होल्ड करके बैठे हुए थे और इन्होंने आज वही किया जो इनको नहीं करना चाहिए था। मैं आपको दिखा भी देता हूँ ओवरऑल जो इनकी पोजीशंस हैं, जो इन्होंने आज कांड किया रिटेल ने, पोजीशंस क्लोज की हैं, बनाई नहीं है नई पोजीशंस, तो इन्होंने जो क्लोज की हैं पोजीशंस उनके हिसाब से जो इनका एवरेज आ रहा है वो आप चेक कर सकते हो, सत्रह हज़ार चार सौ चौवन का है, मतलब इनके शॉर्ट पोजीशन में इस वक्त कोई भी प्रॉफिट नहीं है। कल थोड़ा बहुत प्रॉफिट था लेकिन इस वक्त इनकी पोजीशंस में कोई प्रॉफिट नहीं है ना तो। और ऊपर से जो लॉन्ग पोजीशंस होल्ड कर रखी हैं वो सत्रह पाँच सौ का है लेवल, तो इस वक्त इनका ये ये भी पचास पॉइंट के लॉस में है और ये नील है। तो ओवरऑल आज के रेट में भी ये रिटेल ट्रेडर लॉस में ही है, ठीक है। और सात हज़ार पोजीशंस आज ऐड की हैं एफ I eyes ने, तीन सौ साठ के लेवल पे की थी सुबह सुबह, ठीक है। और ये अभी नब्बे पॉइंट के प्रॉफिट में है, ठीक है। और सत्रह हज़ार सात सौ का जो इनका एवरेज पॉइंट है, इन्होंने कोई पोजीशन, एक बात यहाँ याद में आपको दिला दूं, इन्होंने कोई भी पोजीशन शॉर्ट वाली क्लोज नहीं की है, ठीक है, नहीं की है। मैंने आपको एक बात पहले से ही बता रखा है, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर बता रखा है मैंने आपको, क्या बता रखा है ध्यान से समझ लेना, इस वीडियो को दोबारा देख लेना कि यहाँ पर रिपीट टेलीकास्ट होगा फरवरी मंथ का, याद रखना इस चीज़ को, पूरा ध्यान से समझना। रिपीट टेलीकास्ट जो फरवरी सीरीज में हुआ था पूरा होगा, इस वीडियो को दोबारा जाके चेक कर लेना, पूरी मार्केट की सिचुएशन में रहेगी। वही होता नजर आ रहा है डाटा पॉइंट के बेसिस के ऊपर, जैसा एक्सपेक्टेड था वैसा ही नजर आ रहा है। कोई भी पोजीशन एक लाख की पोजीशन जो थी वो कोई भी पोजीशन इस वक्त शॉर्ट वाली क्लोज नहीं हुई है, ठीक है। और लॉन्ग में बहुत कम पोजीशंस हैं जिसके बेसिस के ऊपर मार्केट ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान से समझना आप, इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ लो क्वांटिटी के साथ प्ले करना, ठीक है, लो क्वांटिटी के साथ, ठीक है, तो आपको ज़्यादा सुविधा होगी। असली क्वांटिटी जब आपको ऐड करनी है, हैवी क्वांटिटी, जब नीचे का मार्केट घूम फिर के वापस आने की कोशिश करेगा, वो कब आएगा डाटा पॉइंट बता देंगे, एनालिसिस हमारी बता देगी। लेकिन इस वक्त ट्रैपिंग चल रही है मार्केट के अंदर, कब तक चलेगी?
सत्रह हज़ार सात सौ तक चलेगी, सत्रह पाँच सौ तक चलेगी, वो मार्केट खुद बता देगा, ठीक है। डाटा पॉइंट में तो हमने आ गया। और एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको, ये वाली फाइल, जैसे ही ये लोग पाँच लाख से नीचे आते हैं, ठीक है, जैसे ही पाँच लाख से नीचे आते हैं, जैसे आज आ गए तो तुरंत मार्केट पॉजिटिव रिएक्शन दे देती है, ठीक है ना। तो सिंपल है, तो ये इम्पोर्टेंट था हमारे लिए। और रिटेल इस वक्त धीरे धीरे पता नहीं क्यों बढ़ती मार्केट में बुलिश हो रहा है, और सिंपल है कहानी, डाटा पॉइंट्स इस वक्त थोड़ा सा अपसाइड जाने के लिए तैयार हैं। क्लियर हो गई बात। बात करते हैं फटाफट से आज के डाटा पॉइंट्स जो ये वाले हैं। एक मार्च को आज कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। और डीआई ने मार्केट को सपोर्ट किया पंद्रह सौ करोड़ से। एफआई शांत थे आज के दिन, और एफआई कह रहे थे जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी। तो ये हम जानते हैं, अपने चैनल के ऊपर देखो जानते हैं पहले से सारी सिचुएशंस को। हमें पता है कि फरवरी का रिपीट टेलीकास्ट होने वाला है, हमें पता है कि relief rally आने वाली है, हम हर चीज़ जान रहे हैं पहले से पहले। इस बात को ख्याल रखना इस चीज़ को। तो ये चैनल को Subscribe अगर अभी तक नहीं किया, प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लेना, आपको रेगुलर अपडेट्स मिल रही हैं डाटा पॉइंट्स के बेसिस के ऊपर, ठीक है। ओके, बात करते हैं Banknifty की। तो Banknifty पहले से ही स्ट्रॉन्ग था और Banknifty को हमें अंडर एस्टिमेट नहीं करना इस relief rally के अंदर, ये आपके लिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि कल भी लेवल, कल भी मैंने आपको अपने Telegram channel के ऊपर एक लेवल दिया था, याद करो लेवल कौन सा था, चालीस हज़ार दो सौ अस्सी का लेवल, जाके चेक करना। जैसे ही दो सौ अस्सी के ऊपर मार्केट जाएगा बाय करना ही था। और सिंपल आज उस दो सौ अस्सी के लेवल ने, देखिए दो सौ अस्सी का लेवल, आ, हाँ तीन सौ अस्सी का लेवल था, सॉरी, ठीक है, कल दिया था मैंने आपको चालीस हज़ार तीन सौ अस्सी का लेवल। जैसे ही उसके ऊपर जाता मार्केट ब्लास्ट कर गया और आज चार सौ पॉइंट की रैली मिली उसके ऊपर। तो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स डिस्कशन होते हैं वो इम्पोर्टेंट होते हैं, उनका ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। अब मार्केट इस चीज़ का सपोर्ट लेके चल रहा है ऊपर की तरफ, बहुत अच्छी बात है। अब इसका जो टारगेट है मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से एक रेसिस्टेंस यहाँ बचा है चालीस हज़ार आठ सौ का, ठीक है, चालीस हज़ार आठ सौ का रेसिस्टेंस है। चालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर अगर क्लोज करता है, याद रखना इस बात को, चालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर क्लोज करता है तब जाके आप इसका नेक्स्ट टारगेट पकड़ सकते हो, जो कि इकतालीस हज़ार एक सौ है, इकतालीस हज़ार एक सौ। तो सिंपल है, चालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग करेंगे तो मार्केट यहाँ तक आएगा। nifty के अंदर सत्रह पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग करेंगे तो हम कहाँ तक पहुँचेंगे, सत्रह हज़ार सात सौ तक। लेवल्स की इंपॉर्टेंस है, लेवल्स को ख्याल रखना, प्ले करना, लो क्वांटिटी के साथ प्ले करना, ठीक है। बाकी अपडेशन आपको मिलती रहेगी फ्री Telegram channel के ऊपर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you, thank you so much for watching this video. Subscribe नहीं किया चैनल को Subscribe करना, चैनल शेयर कर देना लोगों के साथ, ठीक है। Thank you, thank you so much for watching this video. Thank you.